क्या कहना भाई, क्या कहना, आनंद आ गया, गजब हुई गवा। अभी देखिए Xiaomi और Xiaomi का सब ब्रांड redmi ने भारत में कुछ दिन पहले दो फोन लॉन्च किया था, एक तो redmi note seven और दूसरा redmi note seven pro। अब इस दोनों फोन में आपको एग्रेसिव प्राइस तो आपको देखने को मिलता है, साथ में खतरनाक स्पेसिफिकेशंस भी देखने को मिल जाता है। पर अभी ये जो Xiaomi सब ब्रांड redmi है वो चाइना में eighteenth of March को लॉन्च करने वाला है, वही जो भारत में आया था redmi note seven Pro उसी फोन को। पर redmi note seven Pro के साथ redmi और एक फोन को eighteenth of March को चाइना में लॉन्च करने वाला है, जो एक बजट स्मार्टफोन होगा और ये बजट कैटेगरी पे आएगा और इस फोन का नाम है redmi seven, जो Redmi six का सक्सेसर होगा। तो अगर आपका बजट कम है, आपका बजट टाइट है और अगर आप एक बजट कैटेगरी में स्मार्टफोन लेना चाहते हो तो ये वीडियो जरूर देखिएगा। इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगा redmi seven का कुछ फीचर्स, कुछ स्पेसिफिकेशंस और ये क्या प्राइस में आपको देखने को मिलेगा और भारत में कब तक आपको देखने को मिलेगा। देखते रहिए वीडियो। बाय the way, मेरा नाम है सुमन, आप देख रहे हो Gadgets Wala। That being said, चलुन करबो ना देरी, शुरू करी ताड़ाताড়ি।
Isolated eyes, a messy mind.
देखिए Xiaomi सब ब्रांड redmi बहुत दिन पहले लॉन्च किया था Redmi six और अभी Redmi six का सक्सेसर redmi seven आ रहा है। अभी ये जो redmi seven आ रहा है ये चाइना में फर्स्ट लॉन्च हो रहा है eighteenth of March को। अभी चलिए फर्स्ट देख लेते हैं ये कौन कौन से वेरिएंट में आएगा और इसका प्राइस क्या रहने वाला है। अभी ये जो redmi seven आपको तीन वेरिएंट्स में देखने को मिल जाएगा, जो बेस वेरिएंट दो जीबी रैम और सोलह जीबी रोम के साथ, जो दूसरा वेरिएंट तीन जीबी रैम और बत्तीस जीबी रोम के साथ, और जो अंत में आपको देखने को मिलेगा वो चार जीबी रैम और चौसठ जीबी रोम के साथ। अब इसका प्राइस क्या होगा, देखिए चाइना युआन के हिसाब से जो दो जीबी और सोलह जीबी वेरिएंट है इसका प्राइस आपको लगभग सात से आठ हजार के बीच में देखने को मिल जाएगा। अगर इसी प्राइस में Xiaomi सब ब्रांड redmi redmi seven को भारत में लॉन्च करता है तो मुझे तो ये लगता है अब कुछ खेला स्टार्ट होगा, अब तबाही स्टार्ट हो जाएगा। चलिए अब बात करते हैं इस फोन का कुछ फीचर्स और स्पेक्स के बारे में। अभी अगर मैं यहां पे डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात करूं तो वही आपको redmi note seven की तरह ही redmi seven को देखने को मिलेगा, यानी redmi seven में भी आपको ग्रेडियंट कलर्स मिलेगा, आपको वही ग्लास फिनिशिंग मिलेगा और ग्लास डिजाइन मिलेगा।
अभी मैं यहां पे बात करूंगा डिस्प्ले की। Redmi seven में आपको सिक्स पॉइंट टू सिक्स इंचेस का एच डी प्लस डिस्प्ले मिलेगा। हाँ, जरा गौर कीजिएगा, यहां पे आपको full H D plus display देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि ये बजट स्मार्टफोन है। साथ में आपको वाटर ड्रॉप नॉच ऊपर में मिल जाएगा। तो मेरे हिसाब से इस प्राइस रेंज में अकॉर्डिंग टू सेवन थाउजेंड ये काफी अच्छा स्मार्टफोन बन सकता है विथ वाटर ड्रॉप नॉच। अभी चलिए बात कर लेते हैं यहां पे प्रोसेसर की। अभी ये सुनने में आ रहा है Redmi seven में आपको Qualcomm Snapdragon six thirty two processor देखने को मिलेगा जो वन पॉइंट एट गीगाहर्ट्ज पे क्लॉक्ड होगा। अगर ये प्रोसेसर भी आता है ना इस प्राइसिंग में तो मुझे तो यही लगता है भाई ये तो Qualcomm Snapdragon four fifty से कहीं ना कहीं आगे है, क्योंकि अभी भी बहुत सारे स्मार्टफोन ब्रांड है जो आपको इसी प्राइसिंग में आठ हजार में नौ हजार में दे रहा है फोर फिफ्टी। तो मेरे हिसाब से ये प्रोसेसर काफी अच्छा होने वाला है। अब आपके जो दैनंदिन जीवन पे जो टास्क हैं, आप जो भी काम करते हो स्मार्टफोन के साथ, कोई दिक्कत नहीं होगा। अभी चलिए कैमरास के बारे में बात करते हैं। देखिए Redmi seven में आपको इस प्राइस में पीछे में दो कैमरास मिलेगा। जो प्राइमरी कैमरा होगा वो बारह मेगापिक्सल का और जो सेकेंडरी कैमरा होगा या तो इसमें आपको दो मेगापिक्सल का सेकेंडरी कैमरा देखने को मिलेगा या तो पांच मेगापिक्सल। अब आप ही कमेंट करके बताइए, Redmi Note seven में आपको बारह और दो मेगापिक्सल का कैमरा मिल गया था। अभी Redmi seven में आपको क्या बारह और दो मिलेगा? बारह तो मिलेगा, दो या पांच। मुझे लगता है दो मेगापिक्सल का सेकेंडरी डेप्थ सेंसिंग कैमरा इसमें दिया जाएगा। आप यहां पे फुल एच डी में वीडियो रिकॉर्डिंग करने में सक्षम रहोगे, साथ में आपको ई I S भी देखने को मिल जाएगा। अभी सामने में आपको आठ मेगापिक्सल का एक सेल्फी कैमरा मिल जाएगा, साथ में इन डिस्प्ले फ्लैश भी आपको मिल जाएगा। फिंगरप्रिंट सेंसर पीछे में दिया जाएगा, साथ में यहां पे आपको फेस अनलॉक का फीचर्स भी दिया जाएगा। यहां पे यानी इस फोन पे आपको हर एक सेंसर्स मिल जाएगा, हर एक सेंसर्स यानी proximity sensors, gyroscope, gravity sensor, hall sensor, सब कुछ मिल जाएगा, सब कुछ सब कुछ मिल जाएगा। साथ में यहां पे अगर मैं बैटरी की बात करूं तो यहां पे आपको आ, क्या थ्री थाउजेंड थ्री थाउजेंड नहीं थ्री थाउजेंड नहीं थ्री थाउजेंड नाइन हंड्रेड या Redmi six में आपको three thousand nine hundred M H की बैटरी मिल जाएगा और आपको माइक्रो यू एस बी पोर्ट भी मिल जाएगा। साथ में यहां पे आपको जो ऑपरेटिंग सिस्टम देखने को मिलेगा वो out of the box Android Pie होगा, साथ में M I U I ten. तो ये था इस फोन का कुछ फीचर्स, कुछ स्पेसिफिकेशंस और प्राइस तो मैंने बिगिनिंग पे कह दिया है। अगर Redmi इसी प्राइस में भारत में भी इस फोन को लॉन्च करे ना सात हजार में, क्योंकि हम इंडियन एक्सपेक्ट करते हैं कम से कम प्राइस हो और फीचर्स ज्यादा से ज्यादा हो।
अगर सिक्स थाउजेंड ट्रिपल नाइन पे ये बेस वेरिएंट को दो जीबी सोलह जीबी को अगर भारत में ले आए तो मुझे लगता है काफी दमदार होगा ये फोन भी। आपको क्या लगता है? हाँ, ये वीडियो तो अंत होने वाला है। अभी अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है, अगर आप मेरे चैनल को पसंद कर रहे हो तो एक काम कीजिएगा, सपोर्ट कीजिएगा। और सपोर्ट करने के लिए आपको सब्सक्राइब करना होगा मेरे चैनल को, साथ पे नोटिफिकेशन बेल को जरूर पुश करना, क्योंकि इससे आपको हर एक वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलेगा, अपडेट मिलेगा। गिव अवे आने वाला है, एक लाख होने तो दो। इसके लिए इतना ही। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया है। और हाँ, ये फोन कब आएगा आप मान के चलो within one to two month आपको ये फोन भारत में भी देखने को मिल जाएगा। और बहुत जल्द आपके सामने आ जाऊंगा और एक नया वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।